इस बीच बड़ी खबर आ रही है, भारतीय Railway ने जगाधरी रेलवे स्टेशन पर एक बड़ा सैनिटाइजर टनल बनाया है। तो भारतीय रेल ने ये एक पहल की है, जगाधरी वर्कशॉप में सैनिटाइजर टनल बनाया है। Corona को रोकने के लिए ये सैनिटाइजर टनल बनाया गया है। ट्रेन में प्रवेश करते समय सैनिटाइजर स्प्रे शुरू हो जाएगा और गेट से बाहर निकलते समय भी पूरा शरीर सैनिटाइज हो जाएगा। तो भारतीय रेल ने ये अनोखी पहल की है। हालांकि इस तरीके का टनल पहले गुजरात में भी बनाया गया है, वहां पर एक निजी अस्पताल ने बनाया था, लेकिन अब भारतीय रेल ने भी इस तरीके की पहल की है। ये बहुत इंपॉर्टेंट है। ये देखिए, हम आपको तस्वीरें भी दिखा रहे हैं। ये एक मॉक ड्रिल करके दिखाया गया है कि जो भी ट्रेन के अंदर आता है या फिर इस टनल में आएगा, गेट के अंदर एंटर होता है, तो वो इस टनल से होता हुआ जाएगा। और देखिए स्प्रे हो रहा है ये सैनिटाइजर, तो आपके शरीर पर, आपके कपड़ों पर अगर वायरस है तो वो वहीं खत्म हो जाएगा, क्योंकि आपको सैनिटाइज पूरी तरीके से कर दिया गया है। एंट्री और एग्जिट दोनों जगहों पर ये सैनिटाइजेशन किया जा रहा है। टनल बनाया गया है, जो भी एंटर करेगा उसको भी सैनिटाइज किया जाएगा। अगर कुछ वायरस रह भी जाता है और आप एग्जिट करते हैं तब आपको सैनिटाइज कर दिया जाएगा। यानी कि वायरस का खात्मा करने के लिए भारतीय रेल ने ये एक अनोखी पहल की है। जगाधरी वर्कशॉप में ये सैनिटाइजर टनल बनाया गया है। पूरी दुनिया, पूरा देश Corona Virus से लड़ रहा है। सावधानी ही बचाव है, सावधानी ही इस वक्त इसका सबसे बड़ा वैक्सीन है। इसीलिए लगातार हम इस तरीके की पहल देख रहे हैं। इसी तरीके का कुछ टनल गुजरात के एक निजी अस्पताल ने भी बनाया है, लेकिन ये हम आपको भारतीय रेल की एक पहल दिखा रहे हैं जो जगाधरी में की गई है। सैनिटाइजर टनल आप तस्वीरों में देख सकते हैं, मॉक ड्रिल करके दिखाया गया है कि किस तरीके से आप लोग ऐसे हाथ फैलाते हुए आएंगे और जो आपके कपड़ों पर वायरस है अगर मौजूद, वो खत्म हो जाएगा, क्योंकि आपको पूरी तरीके से सैनिटाइज किया जा रहा है इस टनल के द्वारा। तो जगाधरी वर्कशॉप की तस्वीरें आप देख रहे हैं। ये ऐसे वक्त में ये टनल बनाया गया है जब बार बार ये कहा जा रहा है कि आप लोग जितना बचाव कर सकते हैं वही सबसे बड़ा रामबाण इलाज है इसका। हाथों को सैनिटाइज कीजिए, कहीं जाते हैं तब सैनिटाइज कीजिए, कहीं से आ रहे हैं तब सैनिटाइज कीजिए, सोशल डिस्टेंस मेंटेन करने की कोशिश कीजिए, दूर से रहकर बात कीजिए, मास्क का इस्तेमाल कीजिए। और मास्क का जिक्र तो आज PM Modi ने भी किया है कि अगर आप बाहर जा रहे हैं तो आप मास्क पहनिए और हो सके तो घर में रहकर भी आप मास्क पहनिए जब अपनों से बात कर रहे हैं। यूपी सरकार ने तो इसे कहते हैं कि मैंडेटरी कर दिया है कि अगर आप कुछ सामान खरीदने भी जाएंगे तो आपको मास्क लगाना इंपॉर्टेंट हो जाएगा। तो एहतियातन ये कदम उठाए जा रहे हैं। और ये टनल की तस्वीरें आप देख रहे हैं, जगाधरी वर्कशॉप के टनल की तस्वीरें हैं जहां पर सैनिटाइजेशन इस तरीके से किया जा रहा है।
प्रदीप कुमार हमारे साथ में हमारे मुख्य राजनीतिक संवाददाता जुड़ गए। प्रदीप जी, ये बहुत अनोखी पहल है भारतीय रेल की और हम देख रहे हैं कि इस तरीके से अलग अलग कोशिशें भारतीय रेल की ओर से की जा रही है। ये अलग अनोखा सैनिटाइजर टनल बनाया गया है।
देखिए बिल्कुल, और जगाधरी ये हरियाणा के यमुनानगर जिले में पड़ता है जगाधरी रेलवे स्टेशन, और वहां से Corona के फैलने के प्रसार प्रसार को रोकने के लिए एक पहल की गई है। जगाधरी वर्कशॉप में जो फ्यूमिगेशन टनल बनाई गई है, यानी इसका मतलब होता है कि Corona के फैलने के रोकने के लिए जो फ्यूमिगेशन टनल है, सैनिटाइजर रूम है ये एक तरह का, और इसमें जब कोई व्यक्ति इसमें प्रवेश करता है तो ये स्प्रे शुरू हो जाता है और आउटगेट तक जाते जाते जो पूरा शरीर है वो सैनिटाइज हो जाएगा। तो ये ये एक पहल की गई है Corona के खिलाफ लड़ाई में। अलग अलग जो संबंधित विभाग हैं सरकार के, वो अलग अलग पहल कर रहे हैं, क्योंकि जानते हैं कि कहीं ना कहीं Corona के खिलाफ लड़ाई में जिस तरीके से अलग अलग जो तरीके भी अपनाए जा सकते हैं जो इसका प्रभाव कम करे, उन तरीकों को अपनाया जा रहा है। लिहाजा Railway लगातार नई पहल कर रहा है। इससे पहले Railway ने आइसोलेशन सेंटर बनाने के लिए जो कोच को विशेष तौर पर उनको तब्दील किया, आइसोलेशन के लिए कोच में तब्दील करते हुए व्यवस्था की, वो भी एक नई पहल थी। और उसके बाद वो अपने वर्कशॉप जो है वहां पर जो कर्मचारी काम करते हैं उनके शरीर को सैनिटाइज करने के लिए सैनिटाइज टनल यानी जो सैनिटाइजर रूम है उसको बना गया है। जगाधरी रेलवे वर्कशॉप में इसका प्रयोग शुरू हुआ है। तो ये तस्वीरें आप देख सकते हैं जिसके जरिए Railway ने Corona के खिलाफ अपनी लड़ाई को दो कदम और आगे बढ़ाया है।
बिल्कुल, और क्या ऐसी कोई पहल है या तैयारी, अगर ये सक्सेसफुल होता है तो भारतीय रेल इसे कहीं और भी इस्तेमाल कर सकती है?
देखिए, भारतीय Railway की ओर से अभी सिर्फ जगाधरी वर्कशॉप में बनाए गए फ्यूमिगेशन टनल का ये वीडियो रिलीज किया गया है। इसके अलावा अलग अलग जो वर्कशॉप हैं वहां पर इसी तरह की पहल शुरू करेगा Railway, इस तरह का प्लान उसका है। तो ये जरूर है कि जिस तरीके से Corona के प्रभाव को कम किया जा सकता है, जिस भी तरीके से उसको लेकर प्रयोग कर रहे हैं अलग अलग मंत्रालय हैं, और इसमें Railway लगातार अपनी कोशिशें आगे बढ़ा रहा है, क्योंकि भारतीय रेल लाइफलाइन माना जाता है भारत का, और उसमें रोजाना लाखों यात्री सफर करते हैं। तो ऐसे में जो उसमें Railway में जो लोग सफर करते हैं उनके उचित सैनिटाइजिंग के लिए Railway के डिब्बों की जरूरत पड़ेगी, साफ सुथरे, और ऐसे में उनकी वर्कशॉप जो काम होते हैं उस लिहाज से जो कर्मचारी काम करते हैं उनको भी वहां संक्रमित ना होने पाए, इस तरह की कोशिशें करनी होगी। लिहाजा जब भारी तादाद में कर्मचारी हों तो उनके लिए इस तरह की पहल जो कहीं ना कहीं Corona के खिलाफ लड़ाई में असरदार भूमिका निभा सकती हैं, उस तरह की पहल देखने को मिल रही है। जगाधरी रेलवे स्टेशन पर जो वर्कशॉप है उसमें फ्यूमिगेशन टनल बनाकर Railway ने प्रयोग शुरू किया है। जी।
शुक्रिया आपका तमाम जानकारी के लिए।
बड़ी खबर आपको चरखी दादरी से बता दें, चरखी दादरी में पहला Corona पॉजिटिव मामला सामने आया है। इस वक्त की बड़ी खबर आपको बता रहे हैं, हरियाणा में चरखी दादरी है। चरखी दादरी से पहला Corona का पॉजिटिव का मामला सामने आ चुका है और निजामुद्दीन मरकज में यह मरीज शामिल हुआ था। स्वास्थ्य विभाग ने पूरे परिवार को क्वारंटाइन कर दिया है। तो देखिए जिस तरीके से मरकज से निकले लोग अलग अलग इलाकों में जा रहे हैं, Corona की ये चेन बढ़ती जा रही है। ऐसा ही कुछ मामला चरखी दादरी से भी सामने आया है। यहां पर पहला पॉजिटिव केस सामने आया है और जो केस सामने आया है यह भी निजामुद्दीन मरकज से इसकी रूट्स हैं जुड़ी हुई। स्वास्थ्य विभाग ने पूरे परिवार को क्वारंटाइन कर दिया है। स्वास्थ्य विभाग ने जांच के लिए रिपोर्ट भेजी थी, जिसके बाद मरीज की रिपोर्ट पॉजिटिव आई है। प्रदीप साहू हमारे साथ हमारे सहयोगी जुड़ गए हैं। प्रदीप, मरकज से जुड़ा हुआ ये पूरा मामला है, परिवार को भी क्वारंटाइन किया गया है, मरीज तो पॉजिटिव आया है, अभी परिवार की जांच में इंतजार है।
देखिए सपना, मैं बताना चाहूंगा कि भिवानी जिले में दो पॉजिटिव केस आने के बाद में दादरी जिला प्रशासन भी सतर्क हो गया था और ये जो अभी दादरी जिला का एक पहला केस ऐसा है, हिंडोल निवासी साठ वर्षीय जो रहमान है, इसको पॉजिटिव मिला है। हालांकि स्वास्थ्य विभाग द्वारा पैंतीस से सैंपल भेजे गए थे, जिनमें से सभी के नेगेटिव मिले, लेकिन एक केस ही वो पॉजिटिव मिला है। ये जो दादरी जिले का पहला केस है। और जैसे ही स्वास्थ्य विभाग को इसके बारे में जानकारी मिली थी कि ये जमाती लोगों के संपर्क में था और वहां निजामुद्दीन भी गया था और वहां पॉजिटिव केस के संपर्क में आने के बाद में स्वास्थ्य विभाग द्वारा इसको, रहमान को और इसके परिवार को आइसोलेट किया गया था और साथ के साथ पूरे परिवार सहित इनकी सैंपल भेजे गए थे जांच के लिए। और आज जैसे ये जांच के जो सैंपल है वो एक पॉजिटिव मिला है और सभी नेगेटिव मिले हैं। फिलहाल स्वास्थ्य विभाग द्वारा जो पॉजिटिव केस है इसके परिवार के लोगों को भी यहाँ पे आइसोलेट में रखा गया है।
शुक्रिया आपका तमाम जानकारी के लिए।